तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 4th semester के political science यानी राजनीति शास्त्र के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव, जिसको बहुविकल्पी हिंदी में बोलते हैं, उस बेस पे परीक्षा होने वाली है और आप B.A फोर्थ यानी चतुर्थ सेमेस्टर के हो, आपका सब्जेक्ट राजनीति यानी political science है, तो आपको वीडियो को जरूर देखना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। तो आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है कि आदर्श राज्य के शासकों और सैनिकों को ना तो अपना घर होना चाहिए और ना निजी संपत्ति, ये बात कौन से विद्वान ने कही है? मतलब कि क्वेश्चन कह रहा है कि एक अच्छे राज्य या फिर जिसको आप लोग आइडियल या आदर्श राज्य बोलते हैं, उसका कोई शासक है, कोई राजा है और उसके जो सैनिक है उनके पास अपना घर, ठीक है, घर होना चाहिए और ना निजी संपत्ति, मतलब कि घर भी नहीं होनी चाहिए और ना ही उनके पास निजी संपत्ति होनी चाहिए। ये बात प्रमुख विद्वान ने कही है, उनका क्या नाम है आपको बताना है। सुकरात हैं, अरस्तु हैं, प्लेटो हैं, रूसो, कौन सही जवाब हो गया आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्लेटो ने बात कही है। अगला प्रश्न है कि किसने कहा कि दीवारें ढा दो और जहां दीवारें रही हों वहां सामान्य हवा की खुली हवा का संचार होने दो। ये बात जो प्रमुख विद्वान है प्लेटो ने कही है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि पुरुष और स्त्रियां व्यक्तिगत ना होकर सामाजिक होंगी, ये किसका कथन है, कौन से विद्वान का? तो ये कथन प्रमुख विद्वान प्लेटो का ही है, जो कि प्रमुख राजनीतिक और समाजशास्त्री हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि किसने साधारण जनता को शासन में भाग लेने का अधिकार नहीं दिया है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम बताना है, ठीक है, तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, उनका नाम है क्या? प्लेटो, सही जवाब सी होगा। अगला है कि किसका मत है या किसका राय है कि लोकतंत्र एक रूपता और एकता के अभाव का नाम है, ठीक है, तो ये जो मत है या फिर ये कहना है प्रमुख विद्वान का, प्लेटो का, इसका सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जो लोग लॉ, ठीक है, जो लोग लॉज के गहरे पानी में बौड़े हैं उन्होंने कुछ ना कुछ पाया जरूर है, ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये कथन है बार्कर का, सही जवाब ये होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्लेटो न्याय के अनुसार, अ, प्लेटो के न्याय के अनुसार क्या है? सापेक्ष अवधारणा है, निरपेक्ष अवधारणा है, केवल व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है। तो प्लेटो न्याय के अनुसार जो है, ध्यान रखेंगे, वो, अ, निरपेक्ष अवधारणा है एक प्रकार की, ए नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत है कौन? तो प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत बताना है, तो प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत है कुलीन तंत्रात्मक, ठीक है, सही जवाब ए नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि कौन सा विचारक या फिर कौन से विद्वान प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु मानता है, ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा कार्ल पार्पर। ठीक है, ये प्रमुख विचारक हैं जो प्लेटो को ठीक है, मुक्त समाज का शत्रु यानी दुश्मन मानते हैं। अगला है कि प्लेटो का असली नाम क्या था? तो प्लेटो जो कि प्रमुख राजनीतिज्ञ और समाजशास्त्री हैं, तो इनका पूरा असली नाम था, ध्यान रखेंगे, ठीक है, एसी अस्टोक्लीज। ठीक है, एसी अस्टोक्लीज इनका असली नाम था प्लेटो का, ध्यान रखेंगे। अगला है कि प्लेटो के साम्यवाद का लक्ष्य क्या है? तो प्लेटो के साम्यवाद का जो लक्ष्य है उसके बारे में आपको बताना है कि कौन सा है। तो प्लेटो के साम्यवाद का जो लक्ष्य है वो है राज्य की एकता बनाए रखना। ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किसने राज्य को मानव मस्तिष्क का बृहद रूप कहा है, यानी कि बड़ा रूप कहा है? तो ये जो कथन है या फिर ये बात है प्लेटो ने कही है, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि प्लेटो ने मुख्य रूप से किसकी आलोचना की है इन ऑप्शनों में से? तो प्लेटो ने जिस जिनकी आलोचना की, जिनकी बड़ाई की है, उनका नाम है सोफिस्टो। ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि प्लेटो का कथन क्या है? जो प्लेटो प्रमुख विद्वान है, राजनीतिज्ञ हैं, इनका मत है कि व्यक्त राज्य का बृहद रूप है, यानी कि राज्य व्यक्त का राज्य है। ठीक है, और व्यक्त का बृहद रूप है, बहुत बड़ा रूप है, राज्य व्यक्त का बहुत बड़ा रूप है क्योंकि राज्य में लोग ही रहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, यही सही होगा, यहाँ पर चार ऑप्शन देंगे लेकिन आपको पहला सिलेक्ट करना है। अगला है कि प्लेटो की रिपब्लिक का अंतिम संदेश क्या है, यानी कि प्लेटो की जो प्रमुख रचना है जिसका नाम है रिपब्लिक, इसका अंतिम उद्देश्य क्या था ये आपको बताना है। तो इसका जो अंतिम उद्देश्य था वो था दार्शनिक शासन की स्थापना। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किसने कहा कि विश्व प्रत्येक अवस्था में उत्पाद और भविष्यवाणी दोनों है? तो ये बात प्रमुख विद्वान ने कही है जिनका नाम है प्लेटो, सही नंबर डी होगा। अगला है कि आदर्श शासकों के कर्तव्य का निवारण निम्नांकित में से या फिर निम्नांकित किसमें है? तो यहाँ पर दिए गए ऑप्शन में आदर्श शासकों के कर्तव्य का जो विवरण निम्नवत है वो है इन ऑप्शनों में से किसमें आपको बताना है, वो है रिपब्लिक पुस्तक में जो कि प्लेटो की है। तो प्लेटो का रिपब्लिक जो पुस्तक है उसी में इसके बारे में बताया गया है। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि मानात्मक, ठीक है, मानात्मक राजनीति राजनीतिक सिद्धांत से अग्रणी विचारक कौन है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ठीक है, ध्यान रखेंगे प्लेटो, सही जवाब इसका बी नंबर होगा। अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि परंपरागत राजनीति विज्ञान से संबंधित विचारक कौन है? तो परंपरागत राजनीति विज्ञान से संबंधित जो विचारक है, ठीक है, उसका नाम है प्लेटो, सही जवाब डी होगा। अगला कि कौन सा विचारक राजनीति का अध्ययन वैज्ञानिक अर्थों में करने की दिशा दिखाता है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे प्लेटो, सही जवाब ए होगा।
अगला प्रश्न है प्रश्न की भैया ध्यान से सुन लीजिएगा आप लोग कि निम्न में से प्लेटो द्वारा लिखित कौन सी एक पुस्तक एक ही समय में एक विश्वविद्यालय, एक परिवार, एक चर्च का प्रतिनिधित्व करती है? तो उस प्रमुख पुस्तक का नाम बताना है। सही जवाब होगा स्टेट्समैन। सही जवाब इसका सी नंबर होगा। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। अगला है कि किसका कथन है कि मित्रों के बीच सभी वस्तुएँ साझा होनी चाहिए? तो मित्रों के बीच सभी वस्तुएँ साझा होनी चाहिए, ये बात जो है प्रमुख विद्वान प्लेटो ने कही है। सही जवाब सी होगा, ध्यान रखेंगे। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है कि किसका कथन है या फिर किसका कहना है कि प्लेटो की शिक्षा योजना अनेक दृष्टियों से अस्पष्टता आधुनिक लगती है। मतलब कि किसने कहा कि प्लेटो की जो शिक्षा योजना है, जो इनका प्लान है, ठीक है, इनके प्लान योजना में अनेक दृष्टियाँ यानी कि अलग-अलग लोगों के नज़र में अस्पष्टता जो है वो आधुनिक है, यानी कि लेटेस्ट है। तो ये बात जो है प्रमुख विद्वान ने कही है, ठीक है, जिनका नाम है मैक्सी। सही जवाब हो जाएगा इसका सी नंबर। अगला है कि, कि निम्न में से किस तत्व को प्लेटो ने अधिक महत्व नहीं दिया है? तो इन ऑप्शनों में से प्लेटो को, आ, प्लेटो ने किस चीज़ को अधिक महत्व नहीं दिया है? तो उसका नाम है उद्यमिता को, ठीक है, उद्यमिता जो है इसको इन्होंने अधिक महत्व नहीं दिया है। सही जवाब ये होगा, ठीक है, उद्यमिता को। अगला प्रश्न है कि किसने न्याय की, किसने न्याय की इस प्रकार परिभाषा दी है कि वह अपना ऐसा निजी काम करना है जिसके लिए वह सबसे अधिक उपयुक्त है, ठीक है। तो ये जो प्रमुख बात है एक प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई है जिनका नाम है प्लेटो। ध्यान रखेंगे, जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो आपके जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे उसमें हर एक क्वेश्चन के जो ऑप्शन देंगे उसमें प्लेटो ही सही जवाब नहीं होगा, अन्य भी होंगे। यहाँ पर हम एक सिलेबस से जुड़े क्वेश्चन बता रहे हैं, इसलिए लगातार प्लेटो सही उत्तर आ रहा है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। अगला है कि प्लेटो का समर्थक कौन था इन ऑप्शन में से? तो प्लेटो का जो समर्थक था, ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है, तो उक्त में से कोई नहीं है इसका समर्थक। सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर। अगला कि किसका कथन है कि उचित नेतृत्व, उचित सुरक्षा, उचित पोषण आदर्श राज के अपहार्य तत्व हैं, ठीक है। तो ये जो बात है या कथन है प्रमुख विद्वान प्लेटो के द्वारा कही गई है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि प्लेटो द्वारा लिखित प्रमुख ग्रंथ का नाम बताइए। तो आप लोग अच्छे से जानते हैं कि प्लेटो द्वारा लिखित प्रमुख जो ग्रंथ है वो है रिपब्लिक, बहुत पॉपुलर इनकी रचना है, बुक है। अगला प्रश्न है कि किसने कहा है कि यदि प्लेटो आज जीवित होते तो वे आधुनिक साम्यवादियों से भी प्रबल साम्यवादी होते। तो ये बात प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई है जिनका नाम है ध्यान रखेंगे बार, ठीक है, बारकर, सी नंबर। अगला कि ऑन लिबर्टी का संबंध मुख्य रूप से किसके साथ है इन ऑप्शनों में से? तो ऑन लिबर्टी का जो संबंध है इन ऑप्शनों में से वो है किसके साथ? पूर्ण स्वतंत्रता के साथ है, यानी कि पूरी तरह आप स्वतंत्र हैं उसके साथ है। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि आदर्शवाद के अनुसार राज्य का आधार क्या है इन ऑप्शनों में से? तो आदर्शवाद के अनुसार इन ऑप्शनों में से जो राज्य का आधार वो है वो है वास्तविक इच्छा, यानी कि जो आपकी इच्छा है, ठीक है, वास्तविकता में, वास्तव में आपकी जो इच्छा है, यही सही जवाब होगा डी नंबर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रस्तुत है कि कौन मध्य युग का प्रसिद्ध विचारक था? तो निम्न में से कौन मध्य युग का विचारक था उसका नाम लिखना है, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संत थॉमस, ठीक है, एक्विनास, ये, अ, मध्य युग का प्रसिद्ध विचारक था। अगला क्वेश्चन कि मध्य युग का अरस्तु कौन है? तो मध्य युग का जो अरस्तु है वो है एक्विनॉस, सही जवाब इसका सी नंबर होगा। अगला है कि commentaries on politics of Aristo, ठीक है, एरिस, एरिस्टोटल, एक मिनट, एक मिनट फिर से पढ़ते हैं, एरिस, ठीक है, एरिस्टोटल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, एक्विनास, ये हैं मद, एक मिनट, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, क्वेश्चन ये है कि ध्यान सुनेंगे, commentaries on politics of Arist, ठीक है, एरिस्टोटल नामक, अ, पुस्तक के जो लेखक हैं उनका नाम बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, एक्विनोस है, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि सेंट अगस्टाइन का जन्म कहाँ हुआ था? तो सेंट अगस्टाइन का जो जन्म है वो, अ, सुबी करोक्त में हुआ था। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, अ, कौन सा बताइए कमेंट सेक्शन में, अगर आपको मालूम है तो बताइए। तो सही जवाब इसका हो जाएगा सेंट अगस्टाइन का जो जन्म है वो हुआ था मिलान में, सही जवाब सी होगा। अगला के सेंट अगस्टाइन ने कुछ वर्षों तक किस धर्म का पालन किया था? कुछ वर्ष तक किया था, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। सेंट अगस्टाइन ने कुछ वर्षों, वर्षों तक जिस धर्म का पालन किया था उसका नाम था, ठीक है, मिनीचियन, मिनीचियन धर्म का पालन किया था। अगला क्वेश्चन है कि सेंट अगस्टाइन की प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? तो सेंट अगस्टाइन की जो प्रमुख पुस्तक है उसका नाम है सुबी कारयुक्त, ठीक है, सुबी कारयुक्त, ठीक है, सी नंबर सही जवाब। अगला कि सेंट अगस्टाइन किस धर्म प्रांत के धर्म, ठीक है, धर्म अध्यक्ष थे? तो सेंट, सेंट अगस्टाइन जो थे, ध्यान रखेंगे, प्र-, प्रमुख प्रश्न है, वो हिप्पो धर्म प्रांत के धर्माध्यक्ष थे, सही जवाब भी होगा।
अगला प्रश्न है कि सेंट अगस्टाइन किस यूनानी दार्शनिक से प्रभावित थे? तो सेंट अगस्टाइन जो है, वो प्लेटो से बहुत ही ठीक है, उनसे इनको ठीक है, ए, मतलब आप लोग प्रेरणा बोल सकते हैं, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, कि इनको इनसे इंस्पिरेशन मिली है, ठीक है, प्लेटो से। अगला है कि दो राज्यों का सिद्धांत किसने दिया है? तो दो राज्यों का सिद्धांत दिया है सेंट अगस्टाइन ने, ये नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि सेंट अगस्टाइन पर सबसे अधिक किसका प्रभाव था? तो इन ऑप्शनों में से सेंट अगस्टाइन पर सबसे ज़्यादा जो प्रभाव था वो था ऑटो महान का, सही जवाब डी होगा। अगला है कि सांसारिक नगर का संबंध शरीर से होता है और ईश्वरीय नगर का आत्मा से, ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये कथन है सेंट अगस्टाइन का, सी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली के किस नगर से माना जाता है? तो पुनर्जागरण का जो आरंभ है इटली के, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है आप सभी की परीक्षा के लिए, ध्यान रखेंगे, कई बार आ भी चुका है एग्जाम में। सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, फ्लोरेंस नगर से है। अगला है कि पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? बहुत ही प्रमुख, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। पुनर्जागरण का जो अग्रदूत है वो दांते को कहा जाता है, ठीक है, दांते को, सही जवाब भी होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतन या फिर चिंतक किसे माना जाता है? तो आधुनिक विश्व का प्रथम ठीक है, राजनीतिक चिंतक जो है या फिर चिंतन किसको माना जाता है आपको बताना है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर, मैकियावेली को माना जाता है। अगला कि the last judgement and the call of man जो पुस्तक है, जो कृति है, ये किसकी है? ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये माइकल एंजलो की है, सही जवाब ए होगा। अगला है कि इंग्लैंड के लेखक थॉमस मूर ने अपनी किस पुस्तक में आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया है? ठीक है, तो उस प्रमुख पुस्तक का नाम बताना है, तो उसका नाम है यूटोपिया, सही जवाब इसका होगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी सौर मंडल का केंद्र है, इसका खंडन सर्वप्रथम कौन से विद्वान ने किया था? तो पृथ्वी सौर मंडल का केंद्र है, इसका खंडन सर्वप्रथम जिस विद्वान ने किया था उसका नाम है, ध्यान रखेंगे प्रमुख प्रश्न है, उनका नाम है कॉपरनिकस, सही जवाब बी होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कौन सी सदी में हुई थी? तो धर्म सुधार आंदोलन की जो शुरुआत है वो सोलहवीं सदी में हुई थी, सही जवाब ए नंबर होगा। अगला कि दांते जो कि प्रमुख विद्वान हैं, राजनीतिज्ञ हैं, ठीक है, इनके बाद पुनर्जागरण की भावना का श्रेय देने वाला दूसरा व्यक्ति कौन था? ठीक है, तो उस दूसरे व्यक्ति का नाम है, ध्यान रखेंगे, पेट्रोक है, ए नंबर सही जवाब। अगला कि पुनर्जागरण काल का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार कौन था? तो पुनर्जागरण काल का जो सबसे प्रमुख और सबसे सर्वश्रेष्ठ निबंधकार था, ठीक है, आ, उसका नाम लिखना है, तो उसका नाम है फ्रांसिस बेकन, ठीक है, फ्रांसिस बेकन, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि थॉमस मूर द्वारा लिखित पुस्तक का नाम बताइए। तो थॉमस मूर द्वारा लिखित जो पुस्तक है, ठीक है, उसका नाम है यूरोपिया, सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है। अगला है कि किस क्षेत्र में पुनर्जागरण का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा है इन ऑप्शनों में से, तो इन आप जो दिए गए हैं ऑप्शन, इसमें जो सबसे ज़्यादा पुनर्जागरण का जो प्रभाव पड़ा है, ठीक है, उसका नाम बताना है। तो सबसे ज़्यादा जो इस पर प्रभाव पड़ा है उसका नाम है चित्रकला। चित्रकला पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है पुनर्जागरण का, ध्यान रखेंगे, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि लियो नोर्डो दा विंची था एक कौन, तो लियोनार्डो दा विंची जो है, ध्यान रखेंगे, वो एक चित्रकार था। सी नंबर सही जवाब होगा, जो चित्र बनाया करता था, ठीक है, किसी भी आकृति का, किसी भी इंसान का। अगला है कि धर्म सुधार आंदोलन का प्रातः कालीन जो तारा किसे कहा जाता है, तो धर्म सुधार आंदोलन का प्रातः कालीन तारा जो है वो कहा जाता है जॉन विक्लिफ को, सही जवाब ये होगा। अगला है कि नवजागरण आंदोलन रे नेसा का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण कौन सा है इन ऑप्शन में से, तो वो है मानववाद, सही जवाब ए नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि कौन पुनर्जागरण के संबंध में सही है एक ऑप्शन, तो पुनर्जागरण के संबंध में एक ऑप्शन जो सही है, ठीक है, वो ऑप्शन सही है। अधिकांश पुनर्जागरण कला का विषय विषय धार्मिक था, और दूसरा पुनर्जागरण के दौरान चित्रकला एक कला शैली के रूप में उभरी, और तीसरा है कि यह धर्म के लिए प्रतिरोधी नहीं था। तो ये सारे के सारे ऑप्शन सही हैं, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी। अगला है कि पुनर्जागरण लैटिन भाषा के एक फ्रांसीसी शब्द है, मतलब कि लैटिन भाषा का एक फ्रांसीसी शब्द है जिसमें रे का मतलब आ, रे का मतलब और न्वेसेंस का अर्थ क्या है, तो ध्यान से सही उत्तर इसका समझिए। तो रे का जो मतलब है, ध्यान रखेंगे क्या है, रे का मतलब है फिर, और बीच में आपका जो ये लगेगा रे का मतलब, और नेस, ठीक है, नेशियंस का अर्थ जो है वो फिर जन्म है, ठीक है, अर्थ फिर जन्म है, सही जवाब इसका बी नंबर होगा। अगला है कि पुनर्जागरण के रूप में जाना जाने वाला महान आंदोलन यूरोप में कब प्रारंभ हुआ, तो पुनर्जागरण के रूप में जाने जाने वाला महान आंदोलन जो कि यूरोप में शुरू हुआ था सन चौदह सौ तिरपन में, सही जवाब डी नंबर होगा। कौन सा सही जवाब होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि प्रेम गीत लौरा किसने लिखा है, तो प्रेम गीत लौरा के जो लेखक हैं उनका नाम है पेट्रोक, सही जवाब इसका ए नंबर होगा।
अगला है कि दांते के, ठीक है, दांते की प्रेरक शक्ति थी कौन? तो दांते की प्रेरक जो शक्ति थी उसका नाम है, ठीक है, बियाट्रिस, सही जवाब सी नंबर होगा। अगला है कि मध्यकाल में विश्व की प्रमुख विशेषता क्या थी? तो मध्यकाल में विश्व की जो प्रमुख विशेषता थी उसका नाम था रोमन चर्च की स्थापना। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन इसमें जो सही होगा रोमन चर्च की स्थापना होगा, सही जवाब बी होगा, ध्यान रखेंगे। हालांकि मध्यकाल की एक विशेषता सामंतशाही व्यवस्था थी, तो दूसरी क्या थी? तो मध्यकाल की एक विशेषता सामंतशाही व्यवस्था थी और जो दूसरी थी वो थी चर्च। सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि मध्यकाल में चर्चा के प्रमुख समर्थक कौन थे? तो मध्यकाल में चर्च, सॉरी चर्च के, तो मध्यकाल में चर्च के प्रमुख समर्थक या फिर सपोर्टर जो थे वो थे इक्विनास थे, जॉन बॉर्नर थे, सेलिसबेरी थे, ठीक है, सेलिसबरी थे। इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी थे। अगला एक निम्न में से पोप और राजाओं, ठीक है, निम्नलिखित में से या फिर निम्न में से कौन से पोप और राजाओं में आपस में विवाद हुआ? ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर उपरोक्त में से दोनों, पहला भी हुआ था दूसरा हुआ था। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आएगा तो इसे इग्नोर ही कर देते हैं। अगला प्रश्न है कि दुनिया के मामलों की सत्ता राज्य अधिकारी पास हो, दुनिया के मामलों की सत्ता राज्य अधिकारी के पास हो तथा दूसरी दुनिया के मामलों पर सत्ता किसके पास थी? तो ये जो सत्ता थी ध्यान रखेंगे वो चर्च के पास थी। सही जवाब इसका सी नंबर होगा। अगला कि किसने कहा विवेक दासता की स्थिति में पहुंच गया, ज्ञान का विकास दब गया और राजनीतिक दर्शन की प्रगति रुक गई। ठीक है, तो ये बात है जो प्रमुख विद्वान ने कही है, जिनका नाम है आपको बताना है। ठीक है, तो सही जवाब इसका आपको ध्यान रखना है, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, सही जवाब इसका होगा गैटिल, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किसका विचार है कि या फिर किसका मत है कि मध्यकालीन राजनीतिक चिंतन का उस समय अवसान हो जाता है जब वह सांसारिक और धार्मिक सत्ताओं के संबंध में किसी सिद्धांत का प्रतिपादन कर चुकता है। ठीक है, तो ये बात प्रमुख विद्वान ने कही जिनका नाम है डनिंग। सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? डनिंग होगा। ठीक है, सी नंबर। अगला कि मध्य युग मूलतः अराजनीतिक था, ये बात किसने कही है? तो ये बात प्रमुख विद्वान ब्राइस ने कही है। सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किसने कहा कि मध्य युग के चिंतन का सार उसका सार्वभौमिकतावाद है? तो ये प्रमुख बात बरकर बार बारकर ने कही है। सही जवाब ये होगा। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन थे करीब करीब। ठीक है, हमारे ध्यान से करीब करीब साठ वाट क्वेश्चन थे, साठ पैंसठ, और I hope आपको ये काफ़ी क्वेश्चन हेल्पफुल साबित होंगे। ये अगर पूरी पूरी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हालांकि मैं गारंटी नहीं लूँगा कि सारे क्वेश्चन यहीं आएंगे, लेकिन काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपको इस वीडियो से देखने को मिलेंगे और सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आइएगा, किसी भी प्रकार की कोई भी माइनस मार्किंग नहीं है। और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपका अपना ही चैनल है। कोई त्रुटि हुई तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। जय हिंद।